नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में मैं एक ऐसे व्यक्ति के बारे में चर्चा करूंगा जो एक पोन स्टार से एक भारतिय बॉलिवुड अभिनेत्री बन गया है। अगर आप पहली बार इस चैनल को देख रहे हैं तो क्रिपया इसे सब्सक्राइब, लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेय करें। आए शुरू करते हैं वीडियो। इसे लेकर काफी विवाद हुआ था कुछ इस्लामिक देशों। द्वारा मिया खलीफा को धम किया दी गए थी खलीफा 2001 में अपने परिवार के साथ दक्षन लेबनन संघर्ष के मद्दे नजर अपना घर छोड़ कर संयुक्त राज्य अमेरिका चली गई थी उनका परिव को लेकर काफी ज्यादा उन्हें तन किया जाता था रंग को लेकर उन्हों शुरुआत में काफी कुछ झेलना पड़ा 9 बटा 11 के आतन की हमलों के बाद ये चीज़े बहुत ज्यादा बढ़ गई थी पढ़ाई की जहां उन्होंने अंग्रेजी बोलना भी सीखा सयुक्त र आटेंडर, मॉडल और ब्रीफ ये ज्गल्प के रूप में काम करते हुए उन्होंने खुश को पॉपूलर किया अंतराष्ट्रीय पॉप स्टार रिहाना ने मंगलवार को किसान आंदोलन को समर्थन देते हुए ट्वीप किया इसके साथ ही उन्होंने प्रदर्शन स्थल पर इंटरनेट बंद करने की आलोचना की रेहाना विश्वस्तर की पहली स्टार है जिन्होंने किसान आंदोलन को समर्थन दिया है अब किसान आंदोलन को अपना समर्थन पूर्पॉर्पॉन स्टार मिया खलीफा ने भी दिया है मिया खलीफा ने समर्थन दिखाते हुए किस किसानों की तस्वीर पोस्ट करते हुए कैप्शन में लिखा यानी कि उन्होंने लिखा कि दिल्ली में मानव अधिकारों का उलंगन क्यूं हो रहा है नई दिल्ली के आसपास इंटरनेट की उकाद दी गई है किसानों के मानव अधिकार कहा है मिया खलीफा के इस ट्वीट के बाद से ही वह सोशल मीडिया पर ट्रेन कर रही है उनका ये ट्वीट काफी ट्रोल किया जा रहा है और इस पर काफी मीन भी बन रहे हैं लगाता ट्रोल हुने के कुछ घंटों बाद मिया खलीफा ने किसानों के समर्थन में एक और ट्वीट करते हुए ट्रोलर्स को जवाब मिया खलीफा ने अपने उपलगी उन आरोपों को खारिच किया जिसमें उन पर आरोप लगाए गए कि उन्होंने किसानों का समर्थन पैसे लेकर किया है उन्होंने एक व्यंगात ट्वीट करते हुए लिखा कि ही कोई फिल्म नहीं है जिसमें पैसे लेकर समर्थन किया जा हम किसानों के साथ खड़े हैं